पाम तेल के आयात में गिरावट। भारत में जनवरी में पाम तेल के आयात में 12 परसेंट की गिरावट देखी गई है, जो तीन महीने के निचले स्तर पर पहुंच गई, जबकि सोया तेल के आयात में 23.7 परसेंट की वृद्धि हुई है, जो बदलते व्यापार पैटर्न को दर्शाता है। सूरजमुखी तेल के आयात में 15.6 परसेंट की गिरावट आई है, जिससे कुल वनस्पति तेल आयात पर असर पड़ा, जो 8.4 परसेंट घटकर 1.20 मिलियन टन रह गया है। इसी अवधि के दौरान सोया तेल का आयात 23.7 परसेंट बढ़कर एक लाख अट्ठासी हजार आठ सौ उनसठ मीट्रिक टन हो गया है। जनवरी में सूरजमुखी तेल आयात लगभग 15.6 परसेंट घटकर दो लाख बीस हजार उनासी टन रह गया। लाल सागर शिपिंग पर हौथी हमलों के परिणामस्वरूप उच्च माल ढुलाई दरों ने तेल की बढ़ी हुई लागत में योगदान दिया, जिससे आयात की मात्रा प्रभावित हुई। पाम तेल और सूरजमुखी तेल के आयात में कमी के संयुक्त प्रभाव से भारत के कुल वनस्पति तेल आयात में 8.4 परसेंट की गिरावट आई, जो जनवरी में 1.20 मिलियन टन थी। भारत मुख्य रूप से इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड से पाम तेल का आयात करता है, जबकि सोया तेल और सूरजमुखी तेल का आयात अर्जेंटीना, ब्राजील, रूस और यूक्रेन से होता है। Bureau report, Market Times TV.